के माध्यम से समाचार पत्रों में पूरे भारत ने पढ़ा है कि कुछ ऐसे लोग, भाई उनको सिरफिरे कहिए या कुछ भी कहिए, वो इस्लाम मजहब से संबंधित हैं और हिंदुओं के भोजन में थूकने का, मूत्र करने का, गोमांस मिलाने का वे षड्यंत्र करते रहते हैं। और कैमरे में उनकी ये हरकतें बंद हुई, उनको पकड़ा भी गया और सजा भी मिली, लेकिन वे लोग अपनी इस हरकत से बाज नहीं आए। तो हमने पिछले वर्ष आवाज उठाई कि इस तरह की हरकतें न हो और कांवड़ का जो कार्य चल रहा है इसे सुचारू रूप से हो, इसमें कोई बाधा न पड़े, जिससे कि भाई कांवड़ के जो कांवड़ लाने भक्त है उन पर फिर आरोप लगता है कि भाई उन्होंने झगड़ा कर दिया, जबकि उनके साथ में गड़बड़ होती है। कांवड़ के समय जो कांवड़ के भक्त होते हैं, शिव भक्त, वो अपने खान पान का बड़ा ध्यान रखते हैं। अभक्ष्य पदार्थ तो कोई खाएगा ही नहीं, बल्कि जो तामसिक आहार हमारे शास्त्रों में आता है।
जी अच्छा, एक चीज, एक, एक बात बताइएगा यशवीर महाराज जी, आपने वराह अवतार की ही मूर्ति लगाने को क्यों कहा?
देखिए, ऐसे होटल ढाबे जो हमारे देवी देवताओं के नाम से चलाए जाते, उनके चित्र देवी देवताओं के हमारे उनके होटल ढाबे, चाय की दुकान, मिठाई की दुकान आदि खाद्य पदार्थ की जो दुकानें उन पर होते, लेकिन उनके संचालक वे नहीं होते जिनके ये देवता हैं।
नहीं नहीं, मैंने आपसे सवाल सीधा सा किया था।
मेरी
हमने कहा आपने गणेश, आपने गणेश जी के बारे में नहीं कहा कि ये मूर्ति लगाओ, आपने शिव जी के बारे में नहीं कहा, आपने वराह अवतार की मूर्ति लगाने को कहा है, क्यों?
आपकी स, आ, तो देखिए, जब उनके वे संचालक इस तरह की हरकतें करते तो फिर हमें वही, हाँ नहीं, वही हमें उसी प्रकार का भोजन मिल जाता।
नहीं, जवाब नहीं दिया आपने।
तो हमने फिर विचार किया, सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश दिया, लेकिन आदेश वो हमारे लिए तो नहीं, सनातन धर्म के लोगों के लिए, वो तो यही कहा कि इसके लिए कोई बाध्य नहीं है।
तो आपने नहीं नहीं तो आप तो ये आपने सुप्रीम कोर्ट की इस रोक के बाद हिंदू दुकानदारों से अपील की है कि आप वराह अवतार की मूर्ति वहां पर लगाएं, तो क्या उस अंतरिम रोक की ये काट है?
तो फिर हमने विचार किया, ए, ये मूर्ति नहीं नहीं, अंतरिम रोक की गांठ नहीं है, वो तो अंतरिम रोक कहां हो गई, अभी तो एक पक्ष की आवाज सुनी गई है, दूसरी पक्ष की आवाज सुनी जाएगी।
अभी अभी शुक्रवार को जवाब दाखिल करना है सरकार को।
हाँ, दूसरी पक्ष की आवाज होगी और दूसरे पक्ष की जब आवाज सुनी जाएगी तो हमें आशा है।
हम्म लेकिन आपने अभी तक मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया यशवीर महाराज जी।
आपके सवाल की तरफ कोई जा रहा हूं मैं।
हमने कहा कि वराह अवतार की ही मूर्ति क्यों? आप चाहते तो कह सकते थे कि गणपति की मूर्ति आप लगा सकते हो, आप शंकर जी की मूर्ति लगा सकते हो, किसी अन्य देवी देवताओं की लगा सकती हो, वराह अवतार की मूर्ति क्यों?
देखिए, देखिए देखिए हमारे देवी देवताओं की मूर्तियां हैं, वो पहले भी लगी हैं। अगर हम किसी और भी अपने देवी देवता की मूर्ति अपने सनातन धर्म के लोगों को कह देते तो फिर उस पर भी आप प्रश्न करते और भी प्रश्न करते। जैसे आप अब हमारे वाराह अवतार जो भगवान है उस पर शंका कर रहे हैं, प्रश्न कर रहे हैं, तो हमने केवल एक की वो की है कि भाई वाराह जो हमारे भगवान है इसकी मूर्ति लगाई है और ये जहां लगी हुई होगी ये भी हमारी गारंटी है कि वहां पर कोई भी थूकने का, मूत्र करने का, गोमांस मिलाने का या अभक्ष्य कोई भी पदार्थ नहीं मिलाया जाएगा।
हम्म ठीक है,
और इसलिए इसका हमने निवेदन किया और लोगों ने ये मूर्ति लगानी प्रारंभ कर दी।
ठीक है।